ଦବୁଛି ଦେବଭୂମି ଯୋଶୀମଠରେ ଭୂସ୍ଖଳନ, ବିପଦରେ ହଜାର ହଜାର ଲୋକଙ୍କ ଜୀବନ। ଘରଦ୍ୱାର, ରାସ୍ତାଘାଟ ଏବଂ ପାହାଡ଼ରେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଫାଟ ଆତଙ୍କ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। Uttarakhand Joshimath ବିପତ୍ତିକୁ ଜାତୀୟ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ଘୋଷଣା ଦାବିରେ supreme court ରେ ଜନସ୍ୱାର୍ଥ ମାମଲା ଦାୟର ହୋଇଛି। ଆଜି ଏହାର ଶୁଣାଣି କରିବେ ସର୍ବୋଚ୍ଚ ଅଦାଲତ। ଜାତୀୟ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ଘୋଷଣା କରାଯିବାର ବି ସମ୍ଭାବନା ଅଛି। ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ ସରକାର ବିପନ୍ନଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ସହ ରିଲିଫ କାର୍ଯ୍ୟ ତ୍ୱରାନ୍ୱିତ କରିଛନ୍ତି। ଦୁଇଶହଟି କୋଠାରେ ନାଲି ଛକ ଚିହ୍ନ ଲଗାଯାଇଛି। ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ସମସ୍ତ ନିର୍ମାଣ କାର୍ଯ୍ୟ ଉପରେ କଟକଣା ଲାଗୁ କରାଯାଇଛି। ବଡ଼ କଥା ହେଉଛି, ପ୍ରତିଦିନ ନୂଆ ନୂଆ ରାସ୍ତାଘାଟ ଏବଂ କୋଠାରେ ଫାଟ ସୃଷ୍ଟି ହେବାରେ ଲାଗିଛି। ଗତକାଲି ଆଉ ଅଠଷଠିଟି ଘରେ ଫାଟ ଦେଖାଦେଇଛି। ଆଜି ଦୁଇଟି ହୋଟେଲ ଭଙ୍ଗାଯିବ। ଏଥିପାଇଁ ଲୋକଙ୍କୁ ଦୂରତା ବଜାୟ ରଖିବାକୁ କୁହାଯାଇଛି। ସେହିପରି ଶହେରୁ ଅଧିକ ବିପଦସଂକୁଳ ଘରକୁ ଭାଙ୍ଗିବାକୁ ପ୍ରଶାସନ ଯୋଜନା କରିସାରିଛି। ଯୋଶୀମଠରେ ପ୍ରାକୃତିକ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ପଛରେ ରହିଛି ହିମାଳୟ ପର୍ବତ ଆକାରରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ। ଜଳବାୟୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଯୋଗୁଁ ହିମାଳୟର ଉଚ୍ଚତା ପ୍ରତିବର୍ଷ ପାଖାପାଖି ଆଠ ସେଣ୍ଟିମିଟର ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି, ଯାହା ପ୍ରଭାବରେ ପାହାଡ଼ରେ ଫାଟ ସୃଷ୍ଟି ହେବା ସହ ଭୂସ୍ଖଳନ ଆଶଙ୍କା ଉପୁଜିଛି। ବଦ୍ରିନାଥ ହିମକୁଣ୍ଡ ରାସ୍ତାରେ ଛଅ ହଜାର ଫୁଟ ଉଚ୍ଚରେ ଅବସ୍ଥିତ ଯୋଶୀମଠ ପ୍ରତି ବଡ଼ ବିପଦ। ଗତ ସପ୍ତାହରେ ଭୂସ୍ଖଳନ ଯୋଗୁଁ କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ହୋଇଛି ଯୋଶୀମଠର ଗୋଟିଏ ଭାଗ। ବିଭିନ୍ନ ମଠ ମନ୍ଦିର ଭୁଶୁଡ଼ି ପଡ଼ିଥିବା ବେଳେ ପୂଜାପାଠକୁ ନେଇ ଆଶା ଆଶଙ୍କା ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି। ଗତକାଲି ମୁଖ୍ୟ ଶାସନ ସଚିବ ଯୋଶୀମଠ ପରିଦର୍ଶନ ସହ କହିଛନ୍ତି, ପ୍ରତି ମିନିଟ୍ ଏବେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇପଡ଼ିଛି। ଛଅଶହ ଅଠସ୍ତରୀ ଜଣ ଲୋକଙ୍କୁ ସୁରକ୍ଷିତ ସ୍ଥାନକୁ ନିଆଯାଇଛି। ବୟାଅଶୀଟି ପରିବାର ବଳପୂର୍ବକ ସେମାନଙ୍କ ଘରୁ ସୁରକ୍ଷିତ ସ୍ଥାନକୁ ନିଆଯାଇଥିବା ମୁଖ୍ୟ ଶାସନ ସଚିବ କହିଛନ୍ତି।
और हमने बार-बार सरकार को इस बारे में लिखा कि ये भूकंपी जोन चार के अंतर्गत है और यहाँ नालों की स्थितियाँ अच्छी नहीं है और इसलिए यहाँ के नालों का जीर्णोद्धार किया जाए, उसके लिए मास्टर प्लान बनाया जाए। हमें खुशी है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस बात को समझा और मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर, अ, यहाँ के नालों का मास्टर प्लान बना है। लगभग जो बड़े नाले हैं लगभग अड़तीस सिंचाई विभाग द्वारा चिन्हित किए गए हैं और उनका मास्टर प्लान बना हुआ है।
अल्मोड़ा का ड्रेनेज प्लान का फेज वन हमने बहुत पहले शासन को डिजास्टर मिटिगेशन फंड के अंतर्गत प्रस्ताव भेजा था। लगभग 19 करोड़ की कार्य योजना गई थी, जिसमें 38 नालों को जो मुख्य नाले हैं निकास के लिए उनको टेकअप किया गया था सुदृढ़ीकरण के लिए। इसमें शासन से स्वीकृति मिल गई थी और शासनादेश की प्रतीक्षा में विभाग के द्वारा टेंडरिंग की कार्रवाई भी प्रारंभ कर दी गई थी। वर्तमान में उक्त का शासनादेश और प्रथम किश्त की धनराशि शासन से प्राप्त हो गई है।
वाडिया इंस्टीट्यूट हिमालय का जो हम लोग को करना है एट this moment, हम लोग इसको तीन पार्ट में करेंगे। एक तो पार्ट, अ, हम लोग थोड़ा जियोफिजिकल स्टडी करेंगे जिससे हम लोगों को अभी जो फॉल्ट और फ्रैक्चर्स डेवलप हुआ है वो सब सरफेस में कितना डेप्थ तक एक्सटेंड है, एक डिस्पोज है, उसका बारे में हम लोग थोड़ा अनुसंधान और रिसर्च करेंगे। उस दूसरा चीज़ यह है कि दिस रीजन अभी जिस संकट में है, इसमें लैंडस्लाइड होने का जो संभावना होता है, तो मैं अभी हम लोग उसमें सेस्मिकली भी मॉनिटर करेंगे तो देखेंगे कौन सा जगह में ज़्यादा सेस्मिसिटी एनहांस हो रहा है। तो जिस जगह में सेस्मिसिटी एनहांस हो रहा है, अगर हमारा सेस्मिक इंस्ट्रूमेंट से पता चलेगा, उसमें से पता चलेगा, हम लोग मॉनिटर करके बताएंगे, तो उस रीजन को हम लोगों को बहुत ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि उस रीजन में लैंडस्लाइड आने का संभावना आता है। जैसे मैंने पहले बताए थे, जो टेक्टोनिक मूवमेंट वो ट्रिगर करता है लैंडस्लाइड को, तो वो वो स्टडी भी हम वहाँ पर सेंस, सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट डिप्लॉय करेंगे, उससे डेटा को हमारा प्रोसेसिंग सेंटर में लाएंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग के थ्रू उसको 24/7 प्रोसेस करके हम सेस्मिसिटी के बारे में पता चलाएंगे। दिस इज दूसरा चीज़ है। तीसरा चीज़ ये है जे हम लोग टीम करेगा, उसमें हम ये पता, पता लगाया है जो सरफेस डिस्प्लेसमेंट होता है, तो हमारा एक टीम उसमें इनसर डेटा को स्टडी कर रहा है और उसमें हम लोग ये भी एक लॉन्ग टर्म में कोशिश कर रहा हूँ वहाँ पर एक एस्टेब्लिश करने के लिए ए, ए वेब बेस्ड सेंसर्स, जिसमें क्लाइनोमीटर, एक्सटेंसियोमीटर और total stations and InSAR data हम लोग वहाँ पर कलेक्ट करके यहाँ पर पता चलाएंगे कि किस रेट में वो सरफेस, लैंड सरफेस मूवमेंट हो रहा है। जो ये सेस्मिकली टेक्टोनिकली बहुत एक्टिव है। यहाँ पर 1999 में चामोली में भी अर्थक्वेक आया था, तो इस तरह से अगर उतना 6.8 मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक ना भी आए, अगर छोटा मात्रा में भी अर्थक्वेक अगर इस जगह में आ जाएगा, तो जिस सिचुएशन अभी पैदा हुआ है, जो स्ट्रेस इतना, ये सिटी इतना स्ट्रेस्ड है, तो वहाँ पर अगर छोटा मात्रा में भी अगर अर्थक्वेक आ गया तो that may lead to some sort of disaster in the form of landslides. दूसरा चीज़ ये है, हमने जनवरी का एंड में, फरवरी के में कुछ पता चल रहा है कि वहाँ पर बारिश होने का संभावना है। बारिश भी आए तो, क्योंकि इस रीजन में क्रैक्स एंड फ्रैक्चर्स डेवलप हुआ है, जो उसके अंदर से पानी घुस जाता है नीचे, तो एक प्लेन ऑफ जोन पैदा करता है, जिसके जिसके ऊपर से जो मटेरियल, ऊपर का जो मटेरियल है वो नीचे गिर सकता है, जिसको हम।
जो हमने ऐसे unsafe zones disaster management act में हमने घोषित किए हैं, उसमें हमारा इवैक्यूएशन अभी अंडर प्रोसेस है, मोस्टली वहाँ से कंप्लीट है। और जो उसके नियर बाय विसिनिटी में ऐसे बफर जोन्स हैं, जहाँ पर जो अगर डेंजर जोन में अगर कोई मेजर स्लाइड आता है तो वहाँ पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा, तो उधर भी हम इवैक्यूएशन का प्रोसेस कर रहे हैं। सभी को हम जो होटल्स, धर्मशाला और गेस्ट हाउसेज में हमने रिलीफ कैंप स्थापित किए हैं वहाँ पर शिफ्ट कर रहे हैं और सभी, सभी तरह का सपोर्ट, रिलीफ सपोर्ट, चाहे राशन किट्स हैं और इस तरह के सपोर्ट हम प्रोवाइड कर रहे हैं।
सर जो आज कार्रवाई होगी तोड़ने की।
एक central building research institute Roorkee की टीम आज यहाँ पर आ रही है, तो उनके गाइडेंस और सुपरविजन में कि कैसे एक सेफ और साइंटिफिक तरीके से जो भी वो बिल्डिंग्स डिटरमाइन करते हैं कि वो अनसेफ हैं और अभी उनका ध्वस्तीकरण किया जाना आवश्यक है, तो उसमें हम उनके सुपरविजन में कार्रवाई करेंगे।
joshimath में जिस तरीके से लगातार भूस्खलन हो रहा है, भूधसाव हो रहा है, उसके बाद कहीं ना कहीं प्रशासन की चिंताएं लगातार बढ़ती चली जा रही है। और आप देखिए जो ये बैंक का सामान है ये भी शिफ्ट किया जा रहा है। आप देखिए बड़ी-बड़ी मशीनों को अब बाहर निकाला जा रहा है और यहाँ पे बैंक ने लोगों को ये भी कहा है, यहाँ पे एक सूचना यहाँ पे लगाई हुई है, आपको देखेंगे कि उस पर क्या लिखा हुआ है। उस पर लिखा हुआ है कि सभी जो लॉकर धारक है वो उनको सूचित किया जाता है कि आप कृपया अपने लॉकरों का इंश्योरेंस करवा लें। किसी भी प्राकृतिक अनहोनी की स्थिति में बैंक आपके लॉकर में रखे हुए सामान का जिम्मेदार नहीं होगा। यानी कि जिस तरीके से हालात बिगड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं ये हालात बहुत ज्यादा चिंताजनक है। और जिस तरीके से बैंक और अन्य चीजें शिफ्ट हो रही हैं, कहीं ना कहीं ये चीजें आने वाले दिनों में।